हेलो डॉक्टर साब मेरा नाम है रुमा गुप्ता और मैं ग्राजुएट कर चुकी हूँ मेरा सवाल है कि अगर एक मुस्लिम लड़का और एक हिंदू लड़की साधी करे और अगर ऐसा हो कि ओ मुस्लिम लड़का हिंदू लड़की के ख़र में नवाज पड़े और हिंदू लड़की उसके घर में जाकर पूजा भी करे तो ये क्या जायज है या नादद है ग्यान का अच्छा सवाल है कि अगर एक मुस्लिमान लड़का हिंदू लड़की से शाधी करता है तो क्या वो मुसल्मान लड़का हिंदू के घर में जाके नमाज पढ़ सकता है और क्या वो लड़की मुसल्मान के घर में पूजा कर सकती कहने सबसे पहले कुछ शरायत है हर चीज के आप अगर गाड़ी रखेंगे और गाड़ी का एक पईया रखेंगे साइकल का एक पईया रखेंगे ट्रेक्टर का तो गाड़ी चलेंगी क्या नहीं चलेंगी या चारो साइकल कर दो या चारो ट्रेक्टर कर दो इसले और गुरान की आयत सुरे बक्रा की सुरा नमबर दो आयत नमबर 221 में आल्ला ताला फर्माते है कि आप मुश्रिका से शादी नहीं कर सकते जब तक वो इमान ना लाए मतलब जो गैर मुस्लिम हैं और शिर्क कर रही है उससे आप शादी नहीं कर सकते जब तक वो एमान ना लाया right और एक एमान लाने वाली आुरद चाये कितनी भी बसूरत हो वो एक मुश्रिकां से बहतर है और आगे आयत कहती है के लड़कियां मुश्रिक लड़कें से शादी नहीं कर सकती जब तक वो इमान ना लाए एक मुमिन आदमी चाहे कितना भी बसूरत हो वो बहतर है बनित्बच जो शिर करता है इसकी वज़े ये है कि इसलाम में लिखा है कि अगर आप खुदा के इलावा किसी को और पूचते है किसी और की अबादत करते है ये सबसे बड़ा गुना है और अल्ला तला फर्माते है सुरह निसा में सुरह नंबर 4 आयत नंबर 48 में और सुरह निसा सुरह नंबर 4 आयत नंबर 116 में कि अल्ला सुभानावा ताला अगर चाहे तो कोई भी गुना को माफ कर सकता है लेकिन शिर्क को कभी नहीं माफ करेंगा अगर एक इनसान मुश्रिक जैसा मर गया तो अल्ला ताला कभी भी उसे माफ नहीं कर सकता क्योंकि मुश्रिक वो शक्से जो शिर्क करता है और यह सबसे बड़ा गुना है क्योंकि हमारा खालिक, हमारा मालिक, हमारा इशुर, हमारा खुदा, हमारा भगवान अगर हम उसको गाली देंगे यह सबसे बड़ा गुना है जिसने हमें जिन्दगी दी जिसने यह सारी चीज़े हमें दी दुनिया में अगर हम उसको गाली देंगे उसके इलावा किसी और की अबादत करेंगे यह शिर्क हुआ तो इसी लिए इसलाम में आम मुसल्मान हिंदू घर में नमाज पढ़ सकता है अगर उसके सामने कोई मूर्ती नहीं है तो वो नमाज कहां भी पढ़ सकता है अगर जगा साफ है हमारे रसुल मुम्हें से फर्माते कि सारी दुनिया, सारी धर्ती मुमिन के लिए मस्जिद है अगर सारी दुनिया आप कहां भी नमाज पढ़ सकते देखना चाहिए कह साफ है आप नमाज पढ़ सकते तो ये आप जाके अगर हिंदू का घर्मे जाते है और वो साफ है, कोई मूर्ती आगे नहीं है नमाज पढ़ने में कोई हर्द नहीं है जरूरी नहीं है, का आपको शाधी करना चाहि फिर आप नमाज पढ़ सकते शाधी करने की जरुरות नहीं है नमाज पढ़ने का है अगर साफ जगा है तो कोई हर्द ने इसलिए शाधी के लिए शर्त है दोनों का इमान हो और अगर आप हिंदू मख़भ पढ़ेंगे तो हिंदू मखभी किताब में भी यह लिखा है जो मैंने पहले पेश किया पहला जो सवाल था भाईसब का और मैंने कहा कि हंदू मखभ में भी यह लिखा है नातस्सीबति मास्ती उस इश्वर, उस भगवान, उस खुदा का कोई अक्स नहीं कोई मूर्ती नहीं कोई फोटोग्राफ नहीं कोई पेंटिंग नहीं कोई पोट्रेट नहीं कोई आइडल नहीं, कोई स्टैच्ईू नहीं अगर ये मान ले कि कमसकम जो यक्सा है हिंदू और इसलाम के मजभी किताब में कमसकम उसके उपर अमल करे तो अक्सर हमारे मुश्किला दूरो जाएंगे जो यक्सा नहीं है उसको कर डिसकस कर सकते और अगर आप तैकी करते है तैकी करते हिंदू मजभी किताब पढ़ते और इसलाम मजब किताब पढ़ते दोनों में लिखा है खुदा एक है दोनों में लिखा है खुदा के कोई अख्स नहीं है दोनों में लिखा है कि खुदा के कोई बुत नहीं है दोनों में लिखा है कि खुदा के लावा and Hinduism, Islam and Hinduism में एक्सानियत, दोनों किताब में, आप अगर पढ़ेंगे कुरान मजीद में, सुरे माईदा सुरा पांच आयत नमर नबे में लिखा है, कि शराब पी नहरा में, मनुसमिती, चैप्टर नमर 9, वर्स नमर 225 पढ़ेंगे, उसमें लिखा है, शराब पीना हरा में, कि आपके लिखा हरा में, मरावा गोश, खून, सुर का गोश, और वो ख़णा जिसके उपर अलम्लभ के इलावा किसी और का नम लिखा गया है, आप अगर हिंदु मजभी किताब पढ़ेंगे, उसमें मी लिखा है, का सौर का गोश खाना हराम है अगर आप तैकी करेंगे काफी अक्सानियत है इसलाम मज़िभी किताब में लिखा है कुरान में सुरे नूर में सुरा नमबर 24 आएत नमबर 31 और 31 के अंदर हिजाब के बारे में आउरत को अलमदलिल्ला हिजाब में होना चाहिए सर से डखा होना चाहिए उसका जिसम तिर्फ जो दिख सकता है वो चैरा और हतेली तक के आप अगर हिंदू मज़िभी किताब पढ़ेंगे रिगवेद रिगवेद बुक नमबर 8 में लिखा है और रिगवेद बुक नमबर 10 में भी लिखा हुआ है कि आउरत को अपने सिर्क के पलो को डालना चाहिए चहरे पे रिगवेद में भी लिखा है कि जब मर्द को देखे तो नजर नीचे करना चाहिए ये कुरान मज़िद में लिखा है सुने नूर सुना नमबर 24 आयत नमबर 331 कि जब भी कोई खातून मर्द को देखती है जो उसका शोहर या खरीब लिखता नहीं है और जब भी कोई मर्द को और अवरत को देखता है और खरीब लिखता नहीं है तो उसे नजर नीचे करना चाहिए तो इस तरीके दब तैकी करेंगे जो यकसानियत उसके अपर तो अमल करो तो यकसानियत हिंदू और इसलाम मजब में जो मजबी किताब में लिखा है लेकिन अफसोस की बात है कि मजब के ठीकेदार ये चीज़ का दिकर ही ने करते क्यों इसलिए मैं हवाले देता हूं मैं कोई आलम नहीं हूं मैं कोई पंडित नहीं हूं मैं अपने आपको तालिब इल्म कहता हूं लेकिन मैं हमेशा हवाला देता हूं तो किसी को भी शक है किसी को भी शुभा है तो घर पे जाके चेक कर सकता है या इंटरनेट पे जाएंगे आप टाइप करो वेज भी इंटरनेट के उपर है Quoraan मीं इंटरनेट के उपर है टाइप करोड़ एज ताईप करो आपका हवाला मिल जाएगा तो इसलिए गाड़ी चलने के लिए दोनों का जो rules and regulation है वही होना चाहिए इसलिए दोनों लोग मुमिन होना ज़रूरी है होब दानसे से question